पाठ तीन, BADSHAG KI RAJAI. बीरबल का नाम तो आप सब बच्चों ने सुना होगा ना? दादी नानी से उनकी कहानियां भी सुनी होंगी। बीरबल बहुत बुद्धिमान थे। उनकी चतुराई के किस्से दूर दूर तक फैले थे। अच्छा, अब बताओ, बीरबल किसके दरबार में थे? हाँ, अकबर के। अकबर को बीरबल बहुत प्रिय थे, क्योंकि बीरबल बहुत हाजिर जवाब थे। एक बार बादशाह अकबर ने सब दरबारियों की परीक्षा ली। क्या थी वह परीक्षा? परीक्षा में कौन जीता? आइए देखें। BADSHAG KI RAJAI. अकबर के दरबार में बीरबल विशेष सलाहकार थे। अन्य दरबारी इस पद को लेना चाहते थे। बादशाह अकबर यह जानते थे। एक दिन अकबर ने घोषणा की,
सबकी परीक्षा होगी। जो इस परीक्षा में सफल होगा उसे बीरबल की जगह रख लिया जाएगा। इस रजाई से मुझे सिर से पैर तक ढक दो।
लो, सिर तो खुला ही रह गया। यह तुम्हारे बस की बात नहीं है।
अरे सिर ढका तो पैर खुल गए, यह क्या?
इस तरह एक एक करके सभी दरबारी आए। सबने अकबर को उस रजाई से सिर से पांव तक ढकने की कोशिश की। सफलता किसी को न मिली। बीरबल भी वहीं खड़े थे। अकबर ने पूछा,
बीरबल, क्या तुम यह कर सकते हो?
अवश्य कर सकता हूं जहां पनाह, बस आप अपने घुटने मोड़ लीजिए।
वाह बीरबल, तुमने यह कर दिखाया।
यह देखकर अन्य दरबारियों के मुंह खुले के खुले रह गए और वे चुपचाप वहां से खिसक गए। आपने देखा बच्चों।